Hello friends, welcome back to my channel. तो आज मैं आपको बताऊंगी कि अगर आपका गलती से घी जल जाता है तो जले हुए घी की स्मेल को आप कैसे ठीक कर सकते हैं आसानी से। दूसरा, विंटर्स में हम घर पे मक्खन कैसे बनाएं, बहुत आसान तरीका मैं आपको बताने वाली हूँ कुछ टिप्स और ट्रिक्स के साथ। तो वीडियो पूरा देखें, स्किप ना करें। अगर चैनल पर नए हैं तो ऐसी यूज़फुल वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे देखिए, मैंने लगभग दस दिन की मलाई स्टोर की हुई ले ली है। सबसे पहली बात कि आप जब भी मलाई को स्टोर फ्रिज में करते हैं तो आप दही डाल के ज़रूर उसको करें। तो इसमें मैंने स्टोर किया था और जब मैंने स्टोर करने के लिए स्टार्ट किया था तो इसमें दही डाल दिया था। बस मलाई को हम यहाँ पे निकालें और फ्री जब भी आपको बनाना हो तो मलाई को फ्रिज में से दो से तीन घंटे पहले निकाल दें। फिर घी बनाना बहुत आसान हो जाता है। आप एक बर्तन में पूरे घी को, मक्खन को निकाल सकते हैं आसानी से। तो यहाँ मैं आपको चम्मच से भी बताऊंगी और मैं यहाँ पे दूसरा और भी चीज़ है उससे भी मैं बताऊंगी। तो वीडियो में बने रहें और वीडियो को पूरा देखें, आपको एक एक स्टेप पता चलेगा। इसकी मक्खन निकलने की पहचान क्या होती है, मट्ठा अलग होने की क्या पहचान होती है, वो सारा कुछ मैं टिप्स यहाँ पे शेयर करूँ। बिल्कुल मिनटों में आप घी बिल्कुल मिनटों में आप निकाल सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए, जो पाव भाजी के लिए आता है इससे भी आप आसानी से निकाल सकते हैं। तो देखिए यहाँ पे दो चीज़ों का मैंने यूज़ किया है और इससे मक्खन इतने आसानी से निकल जाएगा कि आप देखते रह जाएंगे, आपको बिल्कुल भी टाइम नहीं लगेगा। तो देखिए बस यहाँ पे मैंने इससे भी, इससे बहुत आसानी से निकल जाता है क्योंकि इससे बहुत अच्छे से फिट जाता है। और अगर हम इसको मिक्सी में डाल के निकालते हैं तो बहुत ज़्यादा चिपचिपा होता है, बर्तन दस गंदे होते हैं, बहुत ज़्यादा खिचखिच हो जाती है। तो इससे अच्छा है कि एक बर्तन में ही हम आसानी से मक्खन को निकाल लें। मक्खन निकलने की पहचान ये होती है कि जब आप मलाई को चलाते हैं तो मलाई बहुत ज़्यादा थिक होती है और बहुत मतलब चलाना बहुत मुश्किल होता है। लेकिन जैसे ही मक्खन निकलना स्टार्ट होने लगता है तो जो मलाई हम फेंट रहे हैं वो एकदम हल्की हो जाती है। हल्की होने के बाद फिर एकदम आसानी से मक्खन निकल जाता है। तो यहाँ पे देखिए बिल्कुल अच्छे से हो गया था। यहाँ पे देखिए निकल गया है और ये देखिए मक्खन अलग हो गया है और मट्ठा अलग हो गया है। तो इसमें जो है हम इसको पानी थोड़ा सा ऐड किए यहाँ पे, क्योंकि विंटर्स हैं तो हल्का गुनगुना पानी ऐड करना है यहाँ पे। करने के बाद इसको हमें दो से तीन पानी से अच्छे से साफ़ कर लेना है। तो जितने अच्छे से आप इसको दो तीन पानी से साफ़ करेंगे ना, उतना ही अच्छा रहेगा और मक्खन आसानी से जो है साफ़ सुथरा हो जाएगा। और जो इसका घी बनाते समय जो खुरचन निकलती है ना, वो बहुत अच्छी रहेगी। तो बस इसको देखिए मैंने इसी सेम बर्तन में निकाल लिया है।
मट्ठा अलग कर लिया है और इस मट्ठे का यूज़ आप कर सकते हैं क्योंकि आपने दही डाला है तो आप इसकी कढ़ी भी बना सकते हैं। अगर आपको नहीं पसंद हो तो फिर आप इसको हटा भी सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए हमारा मक्खन बन के रेडी हो गया है, एकदम कितना अच्छा बना है। और ये पीला है तो आपको लगेगा पीला क्यों है, तो मेरे यहाँ गाय का ही दूध आता है इसलिए इसका मक्खन जो है पीला बना हुआ है। और अब हमने इसको देखिए गैस पे चढ़ा दिया है और अब जो है इसका घी बन जाएगा। तो है ना कितना आसान मक्खन निकालना बिना झंझटों के, बस केवल दो चीज़ों का इस्तेमाल करके आप निकाल सकते हैं या फिर आप केवल चमचे से निकाल सकते हैं, जो भी आपको पास अवेलेबल हो उससे आप निकाल सकते हैं। बस यहाँ घी बनने में लो टू मीडियम फ्लेम पे रख दीजिए और आपका घी बन के तैयार हो जाएगा। तो बस देखिए यहाँ पे अब काफ़ी हो चुका है, आधा लगभग हो चुका है और थोड़ा भी इसमें बाकी है कसर तो वो भी हो ही जाएगा फटाफट। और घी में अच्छी सी खुशबू रहे उसके लिए हमें यहाँ पे कुछ चीज़ों का यूज़ करना है। जैसे कि यहाँ पे मैंने दो काली मिर्च डाला है, दो लौंग डाला है और तेज़पत्ता डाला है। इससे क्या होता है कि घी बहुत अच्छा बनता है, खुशबूदार बनता है और लॉन्ग टाइम तक इसमें खुशबू बरकरार रहती है। तो बस इन चीज़ों को मिला दें आप इस स्टेज पे तो आपका घी बहुत अच्छा खुशबूदार बनेगा। तो बस अब जो है घी बनने का बिल्कुल तैयारी है और थोड़ी देर में पाँच मिनट में ये एकदम लाल हो जाएगा। जब तक इसकी ये लाल नहीं हो जाए तब तक आपको नहीं गैस को बंद करना है। उसके बाद आप गैस बंद कर दीजिए। उस बंद हो करने के बाद भी थोड़ी देर के बाद एकदम थोड़ा सा और भी इसमें कलर चेंज होता है, इसलिए थोड़ा सा कम स्टेज पे ही बनाएं। उसके बाद हमने जो है इसको गैस को बंद कर देना है। उसके बाद ठंडा करने के बाद हम छान लेंगे। तो यहाँ पे देखिए मैंने घी को छान लिया है एक कांच के बॉटल में। कभी भी आप घी को छानें तो कांच के बॉटल में ही रखें तो लॉन्ग टाइम तक घी फ्रेश बना रहता है और लॉन्ग टाइम तक खुशबूदार रहता है। तो इसलिए आप हमेशा प्लास्टिक के बर्तन में बिल्कुल भी ना रखें घी को, हमेशा कांच की बॉटल में ही रखें। उम्मीद करती हूँ ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो। तो फ्रेंड्स दूसरा टिप्स, किचन टिप्स ये है कि अगर आप गलती से आप घी बना रहे हैं और आपका घी जल जाता है, एकदम जैसे कलर दिख रहा है ना इस तरह का हो जाता है, जले हुए घी में बहुत ज़्यादा स्मेल आती है, तो आप क्या कर सकते हैं उसके लिए मैं कुछ दो तीन तरह से आपको टिप्स शेयर करूंगी। तो आप वीडियो देखें, आपको बहुत अच्छा लगेगा और अच्छी जानकारी मिलेगी। इस पे और भी बहुत सारी वीडियो हैं मेरे चैनल पे, तो आप देख सकते हैं।
जले हुए घी से स्मेल निकालने के जो तरीके मैं यहाँ पे शेयर कर रही हूँ वो बहुत ही ज़्यादा यूजफुल हैं और अपनाए हुए हैं। तो यहाँ पे देखिए जो घी है उसको हमें ज़्यादा गर्म नहीं करना है, हल्के लो फ्लेम पे रखना है और इसमें हमें डालना है वन फोर्थ हल्दी और अदरक का हम लगभग एक से दो इंच टुकड़ा लेंगे, उसको छोटा छोटा कट कर लेंगे। इसको हम घी के अंदर डाल देंगे। इससे क्या होगा कि जो घी जला हुआ है ना उसकी स्मेल अदरक के अंदर ऑब्जर्व हो जाएगी और यहाँ पे हल्दी जो होता है वो कलर को भी अच्छा कर देगा। यहाँ पे देखिए मैंने गैस की फ्लेम को बंद कर दिया है और इसी जो गर्म हाट है घी की उसी के से आपका जो घी है वो अच्छा से हो जाएगा। इसके अंदर हम दो तीन पत्ते तेज़ पत्ते के भी डालेंगे जिससे कि इसमें जो है एक अच्छा सा फ्लेवर आ जाए। जो तेज़ पत्ता होता है वो काफ़ी अच्छा होता है, तो इसको भी साथ में डालें, इससे भी बहुत अच्छा रहेगा। तो अगर आप इस तरीके से अपने जले हुए घी को ठीक करते हैं तो बिल्कुल भी स्मेल नहीं आएगी। उस घी का यूज़ आप आसानी से कर सकते हैं। अगर आपके पास तीसरा उपाय ये है कि अगर आपके पास आ, पान के पत्ते हैं तो आप उनको भी डाल सकते हैं, उससे भी जो जले की स्मेल है ना वो चली जाएगी। बस घी को थोड़ी देर के लिए ठंडा होने देंगे, उसके बाद हम जो है घी को छान लेंगे। इस घी को हम एक डिब्बे में भर के रख देंगे और ये जितना भी ये मटेरियल है उसको हमें फेंक देना है, उसका हमें कुछ भी नहीं करना है। तो देख सकते हैं घी का कलर कितना चेंज हो गया है और इसमें बिल्कुल भी जले की स्मेल नहीं आ रही है, बिल्कुल चली गई है। आप ये बहुत इफ़ेक्टिव है, आप एक बार ज़रूर इस ट्रिक को अपना के देखिएगा, आपको बहुत ज़्यादा यूज़फुल लगेगी। और आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कमेंट शेयर ज़रूर कीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बेल बटन को प्रेस करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा ताकि आपको आगे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले जब भी मैं अपनी वीडियो अपलोड करूँ। तो यहाँ पे देखिए मैंने भर दिया एक बॉटल में और जो हमारा घी का यूज करने वाला डिब्बा है उसमें मैंने रख दिया है। इस घी का यूज आपको रोटी में करना है, तड़के में बिल्कुल भी यूज नहीं करना है। देखिए मैंने रोटी बनाई है और उस पर ही मैंने लगाया है। तो बस इसका यूज इसी तरह से करना है, बाकी आप और कहीं यूज़ ना करें, नहीं तो फिर आप जैसे मिठाई बनाने में बिल्कुल भी यूज़ ना करें। उम्मीद करती हूँ ये वीडियो आपको अच्छी लगेगी। Thank you.